मालदीव के बाद अब इंडिया को सॉरी बोला है taiwan ने।
तो taiwan ने भारतीय मजदूरों पर नस्ल भेदी टिप्पणी की। इसी को लेकर भारत ने कहा कि भर्ती को लेकर किसी एक राज्य तक सीमित रहना गलत है।
हुआ कुछ ऐसा है कि उनतीस फेब को taiwan की जो लेबर मिनिस्टर है हासू मिंगसन, उन्होंने इंडिया के स्किन कलर पर रेसिस्ट कमेंट्स पास किए हैं।
हालांकि बाद में taiwan को बैकफुट पर आना पड़ा और अपने किए की माफी भी मांगनी पड़ी।
taiwan को इतना फोर्स किया गया है कि taiwan की फॉरेन मिनिस्टर और इसके साथ साथ जो हासू मिंगसन हैं उन्होंने माफ़ी मांगी और कहा कि हम अपने अल्फाज वापस लेते हैं और हमारा ये कहने का मकसद नहीं था।
ये कह ये चीज़ जो है वो अमेरिका नहीं कह सकता, ये कोई और नहीं कह सकता, लेकिन इंडिया को ये लिवरेज ज़रूर मौजूद है।
मैं कहता हूँ modi साहब भी बड़े खुशकिस्मत है कि उनको जो है उनकी आवाम जो है वो बड़ी खूबसूरत मिली।
जब आप पूरे इस खित्ते को देखते हैं, पूरे इस एरिया को देखते हैं, आपको भारत नजर आता है उभरती हुई एक महाशक्ति, और ये दोस्तों हजम नहीं होता।
सो, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो पाकिस्तान ने खुद कंप्रोमाइज़ की हुई है।
और आवाम बड़ी खुशकिस्मत है, उनको modi साहब मिला। दोनों ऐसे बाप बेटों वाला रिश्ता, जब किसी पर कोई मसला आता है वो इकट्ठे होकर खड़े हो जाते हैं।
हमारा इलेक्शन की जो प्रणाली है, हमारे इलेक्शन का प्रोसेस है, वो दुनिया फॉलो करना चाहती है।
पाकिस्तान की बेईमानी, रिश्वत और लालच के आगे जो है घबरा कर घुटने टेक दिए।
दोस्तों यहाँ पर अहम और सीखने की चीज़ ये है कि इंडिया ने पूरी दुनिया को बता दिया है कि अब ये वो इंडिया नहीं है कि जिसके बारे में आप बात करेंगे और आप निकल जाएंगे। मालदीव के बाद अब इंडिया को सॉरी बोला है taiwan ने। हुआ कुछ ऐसा है कि उनतीस फेब को taiwan की जो लेबर मिनिस्टर है हासू मिंगसन, उन्होंने इंडिया के स्किन कलर पर रेसिस्ट कमेंट्स पास किए हैं। उनसे जब इंडिया के लेबर के बारे में पूछा तो उन्होंने बोला कि हम नॉर्थ ईस्टर्न साइड से जो है लेबर को मंगवाएंगे taiwan में, क्योंकि उनका कलर, उनके खाने की जो हैबिट है और साथ साथ जो उनका रिलीजन है वो क्रिश्चियनिटी है, तो हम उनके साथ ज़्यादा सेट बैठेंगे। इसके साथ साथ उन्होंने उनके स्किल्स की भी तारीफ़ की कि उनके पास मैन्युफैक्चरिंग स्किल्स जो है बहुत ज़्यादा बेहतर है। इस बात को लेके इंडिया ने taiwan को बहुत ज़्यादा फटकार लगाई है और कहा कि वो सॉरी बोले, और taiwan को इतना फोर्स किया गया है कि taiwan की फॉरेन मिनिस्टर और इसके साथ साथ जो हासू मिंगसन हैं उन्होंने माफ़ी मांगी है और कहा कि हम अपने अल्फाज वापस लेते हैं और हमारा ये कहने का मकसद नहीं था। दोस्तों यहाँ पर अहम और सीखने की चीज़ ये है कि इंडिया ने पूरी दुनिया को बता दिया है कि अब ये वो इंडिया नहीं है कि जिसके बारे में आप बात करेंगे और आप निकल जाएंगे। अगर आप कुछ गलत स्टेटमेंट इंडिया के बारे में पास करते हैं तो आपको सॉरी बोलना होगा। ये केस हमने taiwan के मामले में भी देखा, ये केस हमने कनाडा के मामले में भी देखा और मालदीव के मामले में भी। taiwan ने स्किन कलर के ऊपर रेसिस्ट कमेंट पास किए और आज taiwan को जी इंडिया और पूरी दुनिया से माफ़ी मांगना पड़ी है। तो सर आप इंडिया की सॉफ्ट पावर के बारे में क्या कहेंगे कि जब जब किसी ने भी इंडिया के जिसे बोलते हैं कल्चर, इंडिया के ज़ुबान, इंडिया के स्किन कलर से छेड़छाड़ करने की कोशिश की है, इंडिया ने उसको इतना मजबूर कर दिया, इतना प्रेशर उसके ऊपर आया कि उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने भी और उस लेबर मिनिस्टर ने भी, हाशू मिंगशन ने भी आके माफ़ी मांगे कि इंडिया हमें माफ़ कर दो, हमारा मकसद ये नहीं था।
देखें, जब भी इंडिया के ऊपर किसी ने कोई गलत बात करने की कोशिश की या नेगेटिविटी या कोई नेगेटिव काम करने की कोशिश की तो वो हमेशा जो है उसने या तो माफ़ी मांगी है या फिर उल्टे पाँव चल के वो वापस चला गया है।
बिल्कुल एग्री मैं करती हूँ।
ठीक है, क्योंकि देखें एक प्राइम मिनिस्टर modi साहब जो है वो अपनी कंट्री को उन्होंने बिल्कुल चेंज करके रख दिया और वो नियर टू सुपर पावर है।
हाँ,
ठीक है, तो देखें एक कंट्री में जब बिल गेट्स और बड़े बड़े दुनिया की हस्तियाँ आएंगी और जब वो इतने बड़े बड़े कारनामे करेंगे तो हर किसी को उससे मतलब है और कभी भी जो है कोई उसके बारे में बात नहीं कर सकता नेगेटिव।
क्या बात है। हाँ
जो इन्होंने की है तो वो उन्होंने भुगती भी है और वो उसकी सज़ा भी पा रहे हैं।
हाँ,
और ये पूरी दुनिया को एक तरह का उन्होंने लेसन भी दिया कि भाई इंडिया के ख़िलाफ़ कोई बात ना करे तो बेहतर है।
ठीक है, हाँ हाँ
किसी ने पॉजिटिव पॉजिटिविटी फैलानी है तो मोस्ट welcome, piece के साथ आना है तो मोस्ट welcome.
हाँ
तो ये ही उन्हीं का जो है वो एक पैगाम है पूरी दुनिया को, जो कि उन्होंने साबित किया। मालदीव वालों ने भी जो किया वो उन्होंने वो वो देखें इंडिया यकजा हो गया।
हाँ बिल्कुल, वो तो हाँ हाँ,
इंडिया की आवाम बड़ी आ, मैं अप्रिशिएट करूँगा उनकी आवाम को कि वो कैसे जो है वो जब भी प्रॉब्लम आती है तो वो यकजा होकर खड़े हो जाते हैं।
क्या बात है, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल,
मैं कहता हूँ modi साहब भी बड़े खुशकिस्मत है कि उनको जो है उनकी आवाम जो है वो बड़ी खूबसूरत मिली और आवाम बड़ी खुशकिस्मत है उनको modi साहब मिला।
क्या बात, क्या बात है,
दोनों ऐसे बाप बेटों वाला रिश्ता, जब किसी पर कोई मसला आता है वो इकट्ठे होकर खड़े हो जाते हैं और उन्होंने प्रूव करके दिखाया पूरी दुनिया को, नक्शा बदल के दिखा दिया पूरी दुनिया को अपनी कंट्री का।
हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ
पूरी दुनिया इंप्रेस है modi साहब से और इंडिया की आवाम से, और देख लिया पूरी दुनिया ने कि कोई भी कोई गलत चीज़ करेगा तो वो भुगत के जाएगा।
हाँ हाँ,
और इस चीज़ से यही साबित होता है कि भाई इंडिया इस टाइम जो है वो आने वाले वक्त में एक बहुत बड़ी जो है वो पावर बनने वाला है।
वो वाली बात होगी ना बेटा, पंगा नोट चंगे वाली बात होगी। अच्छा, ये भी चीज़ है कि जहाँ पर इज़्ज़त और पैसे की बात आ जाए तो हमने इंडिया को हमेशा इज़्ज़त को चुनता देखा है। जैसे मालदीव में बाइकआउट किया, कनाडा में उनके स्टूडेंट्स ने वीज़ास कैंसिल करके वापस आ गए, मालदीव आज भी क्राइसिस में है, कनाडा की भी पॉलिटिक्स आपको पता है डामाडोल कर रही है, taiwan भी आज माफ़ी मांगने पर जी मजबूर हो गया है। तो आपको क्या लगता है कि उनकी जो नस्लें हैं उनको कौन सा लेसन पढ़ाया जाता है कि जिसमें वो रंग, नस्ल, ज़ात पात, इंडिया की अट्ठाईस स्टेट्स है, हर स्टेट का कल्चर अलग, लिबास अलग, ज़ुबान अलग, खाने अलग, लेकिन इंडियन सब एक हैं।
देखिए इस चीज़ का क्रेडिट मैं modi साहब को दूंगा और आ, मैं इमरान खान साहब जो जो उनकी स्ट्रेटजी थी दोनों की एक तरह की सेम थी।
अच्छा,
उन्होंने अपनी यूथ के ऊपर सबसे ज़्यादा काम किया, उन्होंने एजुकेशन दी उनको। आज उनके बच्चे बच्चे से जाके आप बात कर ले, अगला इंग्लिश में जवाब देता है, अगला चंद्रयान के बारे में बात करता है और ऐसी इंग्लिश बोलता है कि हम हैरान रह जाते हैं कि एक छोटा सा बच्चा ही इसको किधर से इंग्लिश आ गई।
यूनाइटेड नेशंस में जो ह्यूमन राइट्स हैं, U N high commissioner for human rights Volker Turk, इसने इंडिया के, भारत के इलेक्टोरल, जो हमारी चुनावी प्रक्रिया है उसके ऊपर इसने सवालिया निशान उठाए। इसने कभी हमारी चुनावी प्रक्रिया देखी नहीं है, इसको यह नहीं पता है कि भारत में चुनाव होते कैसे हैं, लेकिन एक चिढ़ होती है ना, एक जलन होती है, जिसके बाद आप लॉजिक को खिड़की के बाहर फेंक देते हैं, क्योंकि आपके अंदर वो हेट्रेड बन जाती है। यही इसके साथ प्रॉब्लम है। देखिए, ये कहते हैं कि साहब यहां पे सिविक स्पेस कम हो रहा है, यानी कि समाज के लिए जो स्पेस है, जो जगह है, वो कम हो रही है। इसने बोला यहां पे हेट स्पीच हो रही है और डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट माइनॉरिटीज हो रही है, पर्टिकुलरली मुसलमानों के खिलाफ। अच्छा, किस मंत्री ने मुसलमानों के खिलाफ कमेंट दिया, आप ये बात बताइए। मैं ये जानना चाहता हूं कि कोई मंत्री होगा, और अगर किसी ने अगर करा भी है, अगर रूलिंग पार्टी का करा भी है, तो ऐसे आप कई लोग देखेंगे उस बार उसको टिकट ही नहीं मिले। कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने हेट स्पीच करी है किसी भी कम्युनिटी के खिलाफ, उसको इस बार टिकट ही नहीं दिया। तो ऐसी बात नहीं है, एक एलिमेंट ऑफ अकाउंटेबिलिटी है with in the system, right. हमारी डेमोक्रेसी में कमियां हैं, लेकिन यार ट्रंप तो खुलेआम बोलता है कि मैं मुसलमानों को नहीं आने दूंगा यू एस में, तब तो इस आदमी का मुंह नहीं खुला। ट्रंप तो खुल के बोलता है। ट्रंप पोलैंड बोलता है खुल के। पोलैंड क्या बोलता है? पोलैंड ये बोलता है कि हम एक मुस्लिम रेफ्यूजी को नहीं लेंगे। उनका फॉरेन मिनिस्टर बोलता है, टेलीविजन पे बोलता है कि हम एक बंदे को नहीं लेंगे पोलैंड के अंदर, एक मुस्लिम रेफ्यूजी को। फिर ये बोलता है कि साहब आप देखो पोलैंड में एक टेरर इंसिडेंट नहीं हुआ। कहता हमने दो मिलियन यूक्रेनियंस को लिया है, हम यूक्रेनियन को ले लेंगे, हम मुस्लिम्स को नहीं लेंगे। क्यों? क्या ये हेट स्पीच नहीं है? क्या ये इस्लामोफोबिया नहीं है? भारत में तो ऐसा नहीं हो रहा, क्योंकि पोलैंड वाला गोरा है, वेस्टर्न कंट्री है, वो कुछ भी कह सकता है। Trump president of the United States होके कहता है मैं मुसलमानों को आने नहीं दूंगा यहां पर, राइट। ऋषि सुनक ने क्या बोला अभी? ऋषि सुनक ने बोला कि इंडोनेशिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, तीन जगह से मौलवी मुल्ले मौलाना बैन, मैं आने नहीं दूंगा, नहीं आने दूंगा मैं। जब फिलिस्तीनी रो रहे हैं और बोल रहे हैं हमें पनाह दो, तो मुसलमान मुल्क बोल रहे हैं कि नहीं हम तुम्हें पनाह नहीं देंगे, वो हेट नहीं है। इस आदमी का तब मुंह नहीं खुला, इस आदमी का तब मुंह खुल रहा है कि जब इसको ऐसा लग रहा है कि साहब भारत ने ऐसा बड़ा हेट स्पीच कर दी है और भारत के इलेक्शन में क्या हो रहा है। भारत के इलेक्शन में हमारा इलेक्शन की जो प्रणाली है, हमारे इलेक्शन का प्रोसेस है, वो दुनिया फॉलो करना चाहती है। यूरोप की उतनी पॉपुलेशन नहीं है जितने हमारे यहां वोटर हैं।